अभी कुछ टाइम से ट्विटर के ऊपर Boycott Lal Singh Chaddha ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। Lal Singh Chaddha Aamir Khan की आने वाली नेक्स्ट मूवी है। अब यहाँ पर इसका बॉयकॉट करने के ऊपर जो Aamir Khan है उन्होंने कहा है कि मैं I love my country और कृपया करके मेरी मूवी का बहिष्कार मत करिए। मैं Lal Singh Chaddha के बारे में आप लोगों को अगर बताऊं तो देखिए, कहा जाता है कि ये जो मूवी है Forrest Gump, जो 1994 के अंदर हॉलीवुड की जो मूवी आई थी, इसकी एक रीमेक होने वाली है अब ये मूवी। रीजन क्या है Lal Singh Chaddha के बॉयकॉट करने के? Aamir Khan के द्वारा कुछ आपत्तिजनक बयान दिए गए थे। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने कहा था कि मैं, मेरी वाइफ और मेरे बच्चे इस देश में यानी भारत के अंदर असुरक्षित महसूस करते हैं। एक तो ये रीजन था। उन्होंने कहा था कि अब हम यहाँ पर सेफ फील नहीं करते हैं। फिर यहाँ इसके बाद जो उनकी मूवी आती है पीके के अंदर, उसमें जैसे हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ाया जाता है वो बहुत ज़्यादा असहनीय था।
एक ये सीन देखिए आप, जहाँ ये एक दीवार पे यूरिनेट कर रहा है, ये यूरिनेट कर रहा है और इसका जो नीचे सूटकेस पड़ा है उस पर भोलेनाथ की, शेरावाली माता की और भगवान श्री कृष्ण की फ़ोटो लगी हुई है। और प्रॉपरली उसको ये दिखा रहे हैं जूम करके कि देखो यूरिनेट कर रहा है और वहाँ पे फ़ोटो लगी हुई है। इस सीन का रेलेवेंस क्या है? इससे इनकी गंदी मानसिकता का, गंदे माइंडसेट का पता चलता है। ये दूसरा शॉट देखिए, मंदिर के अंदर चरण पादुकाएं पड़ी हैं और ये Aamir Khan उठा के चलता बना उसको पहनकर। इतनी जुर्रत कोई कर सकता है? वो कोई चप्पल नहीं है जो आप पहनकर चलते हैं उन्हें। प्रभु के मंदिर में रखी हुई प्रतिष्ठित चरण पादुकाएं हैं भगवान की। तीसरा सीन देखिए, कैसे महादेव भोलेनाथ का अपमान कर रहा है।
अरे हटाओ का। अरे छोटे छोटे बच्चे। मालूम है हमका, करेजी और कार्तिकेय इतने छोटे भी नहीं है वो।
पहले पिक्चर में देवी देवताओं का घोर अपमान किया।
इसके अलावा जो टर्की की जो फर्स्ट लेडी थी उनके साथ Aamir Khan की जो मीटिंग होती है, टर्की वही देश जिसने हर बार भारत के खिलाफ मुंह ही खोला है, पाकिस्तान का समर्थन ही किया है, कश्मीर मुद्दे को उठाया ही है, जबकि वो भारत का इंटरनल इशू है। वहां पर जाकर उस देश के साथ जाकर वो वार्तालाप, वो मीटिंग कर रहे हैं, तो यहाँ पर इसके खिलाफ भी काफी ज्यादा इनकी आलोचना की गई थी। इन सब चीजों को देखते हुए यहाँ पर Aamir Khan की जो नेक्स्ट मूवी आ रही है Lal Singh Chaddha, इसका बॉयकॉट जो है वो ट्विटर के ऊपर काफी ज्यादा ट्रेंड कर रहा है। अब यहाँ पर अगर बात करें Kareena Kapoor Khan का एक इंटरव्यू जो है वो काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। उन्होंने अब नहीं दिया था, बहुत टाइम पहले दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमने किसी को फोर्स नहीं किया हमारी मूवी देखने के लिए, तो कृपया करके हमें मूवी तो हमारी मूवी देखने मत आओ, आपने हमें नहीं बनाया है।
Easier start. You'll definitely get more doors to open, but if the audience doesn't like you, there's nothing you can do about it, right?
The audience has made us. Nobody else has made us. The same people pointing fingers as also, they are only making these nepotistic stars. ना आप जा रहे हो ना फिल्म देखने, तो मत जाओ.
Nobody has forced you. So I don't understand where this, it's just like, I just find this whole discussion is completely weird. The idea
और ये इस वक्त ट्रेंड कर रहा है जब बॉयकॉट चल रहा है Lal Singh Chaddha का, तो एक तरीके से इस आग में घी डालने का काम कर रही है जो Kareena Kapoor Khan है उनका ये इंटरव्यू। एक टाइम हुआ करता था कि सेलिब्रिटी के पास बस पहुंच होती थी मीडिया तक की, उसके अलावा जो जनता होती थी वो मीडिया तक नहीं पहुंच पाती थी, अपनी आवाज अपनी जो सेलिब्रिटीज हैं इन तक नहीं पहुंचा पाती थी, जो मूवी मेकर्स हैं इन तक इनकी आवाज, जो जनता है इनकी आवाज नहीं पहुंच पाती थी। लेकिन आज के टाइम में जमाना बिल्कुल बदल चुका है, social media इतना ज्यादा हावी हो चुका है कि हर सेलिब्रिटी को social media पे आना पड़ रहा है। साथ ही साथ आज की डेट में आम इंसान अपनी बात जो है वो हर सेलिब्रिटी तक या जो फिल्म मेकर है उन तक वो आसानी से पहुंचा सकता है। और आज की डेट में आप फर्क देखिए कितना ज्यादा प्रभावित हुए हैं जो मूवी के मेकर्स हैं, जहां पर Aamir Khan कह रहे हैं I love my country, कृपया करके मेरी इस मूवी का बहिष्कार मत करिए। इससे ये साफ पता चलता है आज आप जनता को इग्नोर नहीं कर सकते हो, खासकर उस जनता को जिससे आपका काम चलता है। यही जनता आपकी मूवी के टिकट खरीदते हो और फिर आप कहते हो कि आप हमारी मूवी देखने की जरूरत ही क्या है, आपको कोई फोर्स नहीं किया जा रहा। आज की डेट में जनता पागल नहीं है, वो बहुत समझदार हो गई है, अपनी आवाज बहुत लोगों तक आसानी से पहुंचा सकती है, लोग उनकी बात से कन्विंस हो जाते हैं और हो भी रहे हैं। और आज की डेट में आप असर देखिए कितने टाइम से ट्रेंड किया जा रहा है Boycott Lal Singh Chaddha, जिससे आने वाले टाइम में डेफिनेटली इस मूवी के ऊपर प्रभाव पड़ भी सकता है। अब यहाँ पर कुछ लोग समर्थन में भी आ रहे हैं, वो सपोर्ट कर रहे हैं इस मूवी का। अब दो चीजें हो सकती हैं, एक तो मूवी के ऊपर ज्यादा नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा, दूसरा इसके ऊपर इतनी ज्यादा इसकी पब्लिसिटी कर दी जाएगी कि लोग इसको देखने पहुंच ही जाएंगे। तो अब ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा कि मूवी के ऊपर कितना ज्यादा प्रभाव पड़ता है इस ट्रेंड का, लोग कैसे इसका विरोध कर रहे हैं, ये तो वक्त ही बताएगा कि जब ये मूवी रिलीज होगी। खैर आपकी क्या राय है इस मुद्दे के ऊपर, तो वो कमेंट सेक्शन में रख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।